होली दिन पिया जहर जहर बेचता है वो। हाँ एकदम जहर बेचता है, तो 5 आदमी मरा है, एक आदमी ने 5 को मारा है।
bhagalpur के साहेबगंज मोहल्ले में जहरीली शराब पीने से 3 लोगों की मौत की खबर आ रही है, जिसके बाद शहर के साहेबगंज सुल्तानगंज सड़क को लोगों ने जाम कर दिया और हंगामा मचाया। बताया जा रहा है कि जहरीली शराब पीने से साहेबगंज के कुल 3 लोगों की मौत हुई है, जिसमें से संदीप यादव, मिथुन कुमार, नीलेश कुमार शामिल है। वहीं छोटू शाह मायागंज अस्पताल में भर्ती है, जिसकी आंख की रोशनी चली गई है। प्रदर्शन कर रहे आसपास के लोगों ने कहा कि साहेबगंज में खुलेआम शराब की बिक्री हो रही है और प्रशासन इस पर कोई कार्रवाई नहीं करती। प्रशासन को इसकी सूचना कई बार दी गई है, लेकिन उन्होंने इस पर ध्यान नहीं दिया, जिसके कारण लोगों की मौत हो रही है।
हाँ एकदम जहर बेचता है, तो 5 आदमी मरा है, एक आदमी ने 5 को मारा है।
सबको शराब पीने से।
सब शराब पीने से। अभी मौजूद है 3 को, अभी तुरंत मरा है, 2 को मरने वाला है, हॉस्पिटल में है। इतना है बोले क्या देखने के लिए ना आया पुलिस, तो पुलिस तो मादर चोद है, वो तो एकदम हरामी है भोसड़ी का, उसको तो मार दे जहर एकदम फांसी लगा करके।
मिथुन कुमार नाम था।
हाँ।
होली के दिन पार्टी उर्टी किया था।
हाँ।
उस दिन ठीक था, रात में आके वो सो गया।
हम्म।
कल वो 12 बजे तक नहीं उठा तो हम लोग सोचे कि पता नहीं, तो लोग गए डॉक्टर के यहाँ, तो नाइट में डॉक्टर के रहा, वहाँ भी ठीक था, वो नॉर्मल हुआ था। सुबह अचानक एक्सपायर कर। पार्टी में खाया होगा दारू वारू पिया पीना खाने थोड़ा बहुत पार्टी में लड़का लोग के साथ पिया खाया है,
कभी नहीं पीता था, तो कभी नहीं पीता था,
दारू भी पिया है।
दारू भी पिया है, दारू का ही शिकार है।
एक दिन कभी नहीं
मतलब इस इलाके में दारू, महुआ और विदेशी दारू बराबर बन रही और आ रही है। इसकी सूचना हमने पुलिस प्रशासन को पहले दी, उन लोगों ने रिस्पॉन्स नहीं लिया। कोई बोलता है कि ये हमारा क्षेत्र नहीं है, कोई थाना बोलते है हमारा क्षेत्र नहीं है।
किस किस को थाना को कहते?
ललमटिया को कहे, नाथनगर को बोले, यूनिवर्सिटी को बोले, इन लोगों ने कह दिया हमारा क्षेत्र नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद हमने एसएसपी साहब को कॉल किया, एसएसपी साहब ने कॉल नहीं उठाए।
कितने बार किया फोन?
एसएसपी साहब को 4 बार हम कॉल किए थे 13 मार्च को, वो कॉल नहीं उठाया।
हाँ।
तो लास्ट में मतलब जो जब कॉल को नहीं उठाया हम भी चुप होकर बैठ गए। लेकिन ये जो घटना आज घटी है, अगर इस हमारी बात को अगर 13 को वो लोग मान लेते, आज ये मृत्यु नहीं होती।
कितना मौत हुआ आज?
आज मृत्यु हो गई 4, आज लगा के 4 हो गई।
तो थाना क्या कहता था?
थाना बोलता था कि मतलब जो ये हमारा क्षेत्र नहीं है, क्षेत्र के कारण जो है हम मारा खा रहे थे।
हाँ।
लेकिन आज जो मृत्यु हो गई, आज इतने इतने थाना एक साथ आ गए, आज किसका क्षेत्र है ये प्रशासन हमको जवाब नहीं दे रहे हैं।
अगर उस दिन एसपी फोन उठाते तो क्या लगता है?
तो कम से कम वो दारू जो मतलब आप विदेशी दारू जो आई थी गाँव में, जो आज मृत्यु हुई वो नहीं होती अगर उस दिन से रेड पड़ती तो। लेकिन किसी प्रकार की रेड नहीं पड़ी, नहीं, फोन नहीं उठाया।
एसपी साहब फोन नहीं उठाए? हाँ सर, किस तरह की कार्रवाई शुरू की गई, कितने लोग हिरासत में लिए गए सर अभी तक?
हिरासत में नहीं लिए गए हैं, पूछताछ के लिए उनको थाना पे ले जाया गया है।
हम्म।
और जो रोड जाम भी थी वो भी हटा दिया गया है, लोकल्स के द्वारा ही हटा दिया गया है।
हम्म।
जो शरीर जो बॉडी है वो भी जारी है अभी आगे, अभी जो भी अग्रेतर कार्रवाई किया गया है और जो अभी हम लोग आगे फिर सत्यापन करेंगे और फिर आप लोग को विवरण।
कितने लोगों के हिरासत में लिया गया सर?
नहीं, फिर मैं बोलूँगा कि हिरासत में नहीं लिया गया है। 2-3 जो परिवार के जो एडल्ट सदस्य हैं, जो वयस्क सदस्य हैं, उनको पूछताछ के लिए थाना पर ले जाया गया है।
Thank you.
Sir कितने लोगों की मौत हुई अभी के लिए, कितने लोगों का?
अभी ये सत्यापन का विषय है, अभी तक 2-3 लोगों की सूचना मिली है और क्या है कारण अभी संदिग्ध है और इसका जो भी सत्यापन उपरांत आपको जानकारी हो जाएगी।
सर, लोग कह रहे हैं कि कल से आज तक 7 लोगों की मौत हो।
पोस्टमार्टम किया जाएगा सर? नहीं, वही मैं बता रहा हूँ आपको कि अभी ये हम लोग सत्यापन कर लेते हैं, क्योंकि आप लोग भी देख रहे थे कि हम लोग आने के बाद अभी रोड जाम और इन्हीं सब चीज़ों में व्यस्त हैं, तो आगे की प्रक्रिया में हम लोग लग रहे हैं।
प्रदर्शन कर रहे लोगों ने साहेबगंज के मुन्ना चौधरी व श्याम चौधरी पर शराब बेचने का आरोप लगाया है। लोगों ने कहा कि जिनकी मौतें हुई हैं सब उसी के यहाँ से शराब लेकर गए थे। बता दें, बीते 10 दिनों में bhagalpur के अलग अलग थाना क्षेत्रों में 2 दर्जन से अधिक लोगों की मौतें हुई हैं, लेकिन प्रशासन ने एक भी मौत की पुष्टि नहीं की। शुरुआती दौर में जिलाधिकारी ने 5 लोगों की मौत पर सामान्य मौत की बात कहते हुए जहरीली शराब से मौत को खारिज कर दिया था।